आज हम बनाएंगे रवा ढूकला इंस्टेंट हो जाता है और बहुत ही टेस्टी बनता है मैंने लिया है दो कप रवा यह माप से लिया है आपको जितना चाहिए आप ले सकते हैं और यही माप से मैंने 1.5 कप दय लिया है दय को अच्छे से आप फेटके ले लिए अब हम उसमें अधरक हरी मिच लसुन की पेस्ट डालेंगे लसुन डालने से बहुत ही टेस्ट अच्छा आता है अगर आप लसुन नहीं खाते है तो स्केप किजेगा पर लसुन अगर आप खाते है तो जरूर डालें मिर्ची बहुत तिखी वाले लिए है मैंने तो उतना मैं डाल रहा हूं और यह ढोकला जादा तिखा नहीं होता है मीडियम तिखा करना है हमें शक्कर लिए है मैंने 2 टेबल स्पून शक्कर डिपेंस आपका दई दई हमें मीडियम खट्टा लेना है अगर ज्यादा खट्टा रहेंगा तो उसे साथ से आप ज्यादा कम शक्कर कर सकते हैं कि नमक डाल रहे हूं टेस्ट के अंसर डाली अभी मैंने 1 टी स्पून डाला बादले में एड़ कर सकती हूं अगर कम लेंगा तो अभी हमें हाथों से मिक्स करना है अभी हम थोड़ा पानी डालेंगे इस बैटर को हमें ज्यादा पतला नहीं करना है गाठे नहीं होनी चाहिए मैंने 2 टी स्पून नमक डाला है पहले एक टी स्पून डाला था वापस मैंने 1 टी स्पून एड़ किया है अब हम इसको रेस्ट के लिए रखेंगे तब तक हम पानी गरम करने के लिए रखतेंगे प्रिंस मैंने पानी गरम करने के लिए रख दिया है और मैंने खमन रोकियम का वीडियो अप्लोड किया है उसमें मैंने एक्स्पीन किया है किस तरह से आपको कपडा रखके डखकन रखना है थाली को मैंने तेल लगा के ग्रिस करके रख दिया है अब इस पैटर में हम तेल डालेंगे दो टेबल स्पूम और त्री स्पून हम इनो डालेंगे और उसके ओपर थोड़ा पानी डालेंगे और अच्छे से मिक्स करना है हमें बैटर हमको ज्यादा पतला नहीं करना है मैंने इसमें लिम्गो डाला है बरतन काला नहुजा इसके लिए और काठा रखा है उसके उपर हम ठाली रख देंगे अब हम इसमें बैटर डालेंगे गैस पास्ट करना है हमें और 20 मिनिट के लिए हमें पकाना है मैंने दोखले के थारी को 10 मिनिट हो गया है निकाल के रखा था दोखला ठंडा हो गया है अब हम उसमें पेसिस करेंगे फिंस मैंने दो टेबल स्पुन तेल लिए है तेल को गरम करने के लिए रखा है मैंने अब हम उसमें राए डालेंगे राए थोड़ा हमें ज्यादा डालना है इस तरह से मैंने कट लगाया है मिर्ची को कड़ी पत्ता डालेंगे कड़ी पत्ता बड़ा तोड़के डालना है इस उगंद अच्छी आती है और मैंने काले तिल लेए हैं आप चाहिए तो सफ़ेग तिल भी डाल सकते हैं अब हम गैस बन करेंगे अब हम दोखले पर डालेंगे अब देखिए बहुत ही अच्छी जाली पड़ी है और बहुत ही सौक बने हैं ढुकला आप तो ढुकला बनाते ही होगे पर मेरी मैथेट से जरूर बनाएगे तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक किजे शेर किजे और कॉमेंट देना नाम भुले फ्रेंज तैंक्यो फॉर वाचिंग मा वीडियो